मनु भैया आपका मातृ स्वरूप बनकर आपका उतारा करूँगा, जिससे आपके शरीर के दोष, आपकी निगेटिविटी दूर हो और आपका जो कुपित वायु है वो दूर हो, जिसके कारण आपको अनेक अनेक बीमारियाँ हो रही हैं जो डॉक्टरों से बिल्कुल ठीक नहीं हो रहे हैं। तो कुपित वायु में जो पांच प्रकार का दोष है, आपको लगने वाला नजर दोष, श्राप, पितृदोष और प्रेत दोष, इसके अलावा मलिन देव देवता आदि जो भी आपके शरीर में प्रविष्ट हो जाते हैं, उन सब का जो दोष आपके शरीर में रहता है वो दोष हम निकाल रहे हैं। और उस दोष को निकालने के लिए <clears throat> हम भरसक प्रयत्नशील हैं और हम चाहते हैं कि भारत से ये दोष सदा के लिए समाप्त हो जावे। जय शनिदेव भक्तों। मैं मनु भैया आपका प्यारा, आपके साथ सदैव आपकी सेवा में संलग्न रहता हूँ। आप लोग इस विषय पर क्या कहते हैं ये ज़रूर मुझे जानकारी दीजिएगा, क्योंकि 25 तारीख के बाद से और 25 तारीख से ही आप लोगों को अगर शनि धाम में किसी को भी अपनी क्रिया करानी है तो वो सवा रुपये का उतारा जरूर लेके आएगा। इसके अलावा हमारा कोई आ, आपसे पैसे की कोई डिमांड नहीं होगी। आप स्वेच्छा से मंदिर में कुछ भी दान दें, लेकिन उतारा और क्रिया के नाम पर केवल आपका सवा रुपया ही लगने वाला है। सवा रुपये में ही इलाज होगा। और दूसरी गारंटी मेरी ये रहेगी कि आपको किसी भी तरह उकसाया नहीं जाएगा कि आप कुछ दान करें मंदिर में। ये बात मैं आपको कहने के लिए कभी भी कदापि बाध्य नहीं हूँ। हाँ, हालांकि मंदिर जरूर बन रहा है, उसमें बहुत कुछ वो बन चुका है, लेकिन मुझे जितना बन चुका है मैं मुझे उतना ही स्वीकार है। और क्योंकि ये दौर ऐसा आया हुआ है कि लोगों के पास बहुत ही कम विपदा आई हुई है, लोगों के पास आपदा आई हुई है, और जो पैसा आदि है, धनादि है, आप जाइए ना, हो गया आपका काम, धनादि है, उसकी कमी लोगों के पास आ गई है। तो इसलिए हम हाँ चाहते हैं कि आप सबकी जो क्रिया है वो मुफ्त में कर दें और केवल सवा रुपये में कर दें। अगर किसी को भी शनिधाम से अपनी क्रिया करानी है, पर्ची वाली जैसे पहले कराते थे, जो जो इक्कीस सौ रुपये में क्रिया कर रहे थे, वो पच्चीस तारीख से, और अगर कुछ लोग, क्योंकि पच्चीस तारीख तक जो भी पैसा आएगा वो भी हम मंदिर में ही लगा रहे हैं। अगर आप मंदिर में नहीं लगाना चाहते और आप केवल सवा रुपये में क्रिया कराना चाहते हैं, वो भी नहीं है आपके पास, तो आप पच्चीस तारीख के बाद से या पच्चीस तारीख से ही कभी भी आप आ सकते हैं। पच्चीस तारीख को जब आएंगे तो आपको प्रसाद भी खाने को मिलेगी, जिसमें कई प्रकार के व्यंजन भी होंगे। और पच्चीस तारीख के बाद से आएंगे आप, कभी भी आएंगे तो जो भी व्यक्ति, चाहे वो मुंबई में रहता है, चाहे वो दिल्ली में रहता है, चाहे राजस्थान में रहता है, चाहे वो हरियाणा में रहता है, उसको एक रुपया पच्चीस पैसे
लाने अनिवार्य।
दान देना पड़ेगा, उसका उतारा एक रुपये पच्चीस पैसे में होगा, उसका भार एक रुपये पच्चीस पैसे में उतरेगा। हाँ, ये एक व्यक्ति के लिए है। अगर आपके परिवार में छह सदस्य हैं, आप चाहते हैं वो छह सदस्य उसमें शामिल हों, तो आपके छः रुपये अलग और छः चवन्नी अलग लगेंगी और उसका इकट्ठा कभी कदापि नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आपका सबका अकेले अकेले का उतारा मनु भैया यानी कि मैं स्वयं करने वाला हूँ। और इत्मीनान रखें, आपको पहले से भी ज़्यादा लाभ मिलने वाले हैं, पहले से भी ज़्यादा आपका जो कष्ट है वो कम होने वाला है और भी तीव्रता के साथ शनिदेव महाराज आप पर कृपा करने वाले हैं, करुणा बरसाने वाले हैं, आपकी रक्षा करने वाले हैं, आपकी मनोकामना सिद्धि करने वाले हैं।
वाले हैं।
तो आप लोग विश्वास रखिएगा 25 तारीख से, क्योंकि मनु भैया ने आज से डेढ़ साल से दो साल पहले डिक्लेयर कर दिया था कि एक टाइम ऐसा आएगा जब मैं आपसे केवल सवा रुपया आपका वारूंगा, क्योंकि हमारे जितने भी कार्य हैं वो सब निश्चित हुए हैं। और मनु भैया ने अपनी जिव्याक पे जो कहा है वो आपको करके दिखा दिया है। तो पहले जो क्रिया आठ हज़ार रुपये की होती थी, वो क्रिया बाद में चार की हुई, चार से वो दो की हुई और दो से वो केवल सवा रुपये पे आने जा रही है, जबकि आपका मंदिर का काफ़ी हद तक निर्माण हो चुका है, आपकी बैठने की जगह हमें मिल चुकी है। तो आप आएंगे, आप सुखद एहसास करेंगे। शनि धाम में आकर आपने एक ही कार्य करना है, अपने घर से एक रुपया चार आने लेके आने हैं, वरना यहाँ आपकी चेकिंग भी नहीं होगी, क्योंकि जब तक आप सवा रुपया नहीं लाएंगे आपकी शनि धाम से क्रिया लागू नहीं होगी, चालू नहीं होगी। और फिर देव आदि देव शनिदेव महाराज आपकी क्रिया को काटना स्टार्ट नहीं करेंगे। बोलिए जय शनिदेव, जय शनिदेव, जय शनिदेव।
जय शनिदेव, जय शनिदेव, जय शनिदेव।
सुखी रहे, स्वस्थ रहे और मेरा ये संदेश सब जगह फैला दें। कोई भी व्यक्ति इस विषय में लुटे ना। आपको पता है कि दुनिया में एक ही धाम सबसे बड़ा है और पूरे ब्रह्मांड में, पूरे विश्व में एक ही धाम सबसे बड़ा है जो निगेटिविटी को इस तरह से निकालता है, और जहाँ पर आने वाले सदा सुखी होते हैं और जहाँ पर ठीक होने वालों की संख्या वो लाखों की मात्रा में है। फिर भी किसी को आराम नहीं मिले हैं तो वो ये ना समझे शनि धाम से उनको आराम नहीं मिले हैं, क्योंकि शनिदेव महाराज ने उनकी क्रिया को काफ़ी हद तक काट दिया होता है और उनको समझ में नहीं आता है, क्योंकि क्रियाएं बहुत गहरी होती हैं। तो भूत प्रेत एक सामान्य अवस्था होती नहीं है। अगर ये दिखाई दें तो कोई भी अपने घर में घुसने से आ, रोक ले, लेकिन आगे चूंकि तीव्रता इसकी और भी बढ़ती जा रही है, आपको समझ में नहीं आएगा। आगे आने वाले संसार में भूत प्रेत के अलावा कुछ नहीं होगा। और मैं अभी भी कह रहा हूँ कि अभी भी अगर जो निकालने वाले हैं और जो अच्छे से भी निकालने वाले हैं उन सबको भी रोक दिया जाए, जहाँ जहाँ का सहारा लिया जा रहा है, तो इस समस्त संसार में, इस पूरे भारतवर्ष में हाहाकार मच जाएगा। जो लोग कहते हैं ढोंग और ढकोसला है, उनके घरों में भी ये चीज़ें घुस जाएंगी और अगर उन चीज़ों को कमज़ोर ना किया जाए तो वो चीज़ें अपितु इतनी ताकतवर होके आप सब पर झपट जाएंगी कि आपको पता ही नहीं चलेगा। फिर भारतवर्ष में कोई भी व्यक्ति बिना भूत प्रेत के आपको मिलेगा ही नहीं, या बिना पितरादि दोषों के आपको मिलेगा नहीं। तो सब पे कुपित वायु छा रही है, सबके शीश पर विराज रही है और भक्ति करने के अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं है, नाम लेने के अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं है और नाम से ही उसको काटा जा सकता है। ये हमने करके दिखा दिया है और ठीक होने वालों की संख्या भी इसलिए सबसे ज़्यादा है। तो याद रखें 25 जनवरी मनु भैया का जन्म दिवस भी है, आप लोग यहाँ भी आ सकते हैं धाम में भी बधाइयाँ देने। और 25 जनवरी को हम जो है, हम एक बड़ा निर्णय हमने लिया है शनि धाम के लिए, क्योंकि अभी भी हमने देखा था कि हमारी इक्कीस सौ रुपये की क्रिया थी तो उसमें भी हमारा खर्चा मात्र ही यहाँ पे चल रहा था। तो हमने फिर ये निर्णय किया कि खर्चा चले ना चले, हमें केवल आपकी सेवा करनी है अब। और हमने पहले भी बहुत सारी सेवा की है और हमारे पास खुद के पास बैठने के लिए जगह ही नहीं थी, तो जब वो हमारे पास हासिल हो गई है तो हम हमारे चूँकि मूल में लोभ नहीं है तो हम निर्लोभी होकर आप लोगों की सेवा क्यों ना करें, और निर्लोभी होकर आप लोगों का कार्य क्यों ना करें, निर्लोभी होकर आप लोगों की जो मूल समस्या है उसको क्यों ना काटें, और निर्लोभी होकर आपको डॉक्टरों से क्यों ना बचाएं, उन लोगों से क्यों ना बचाएं जिनको इस विषय में नॉलेज नहीं है और आपके पैसे खाते जा रहे हैं। क्योंकि एक दिन मैं हाथ उठवा रहा था तो मैंने बहुत सारे लोगों से हाथ उठवाया कि आप लोगों में ये बताइए कितने लोगों ने पंद्रह पंद्रह लाख रुपए दिए हैं इलाज के लिए। तो बहुत सारे लोग ऐसे थे जिन्होंने पंद्रह पंद्रह लाख दिए, फिर कम से कम तीस परसेंट लोग ऐसे थे जिन्होंने पाँच पाँच लाख रुपए खर्च किए, और दो से चार परसेंट लोग ऐसे थे जो दो, दो बीस बीस लाख रुपए दे के आए, और आधी उसमें लोग ऐसे थे जो दो दो लाख रुपए तक खर्च कर चुके थे, एक से दो लाख रुपए के बीच में खर्च कर चुके थे। तो इस तरह पचास परसेंट में बाकी संख्या थी, पचास परसेंट में एक से दो लाख वाले थे। लेकिन ये भी क्यों दिया जाए, आप सवा रुपये में क्यों ना अपना इलाज कराएं, आप वो उतारा जो आपकी मातृशक्ति किया करती थी वो उतारा फिर से क्यों ना कराएं। तो चवन्नी की आपको ज़रूरत पड़ेगी, वो चवन्नी मुझे आपसे चाहिए ही चाहिए। कहीं से भी ढूंढ के लाएं, कहीं से भी इकट्ठी करें। जो लोग 25 तारीख या उसके बाद आने वाले हैं वो सवा रुपया ज़रूर लेके आए, उसके बिना शनिधाम में कोई क्रिया नहीं होगी आपकी, और आपको यहाँ से मायूस भी लौटना पड़ सकता है, क्योंकि चवन्नी सवा रुपये से ही शनिदेव महाराज मानेंगे। जब तक वो सवा रुपया आपका नहीं आएगा तब तक आपकी अर्जी नहीं लगेगी, नहीं स्वीकार होगी, और उस सवा रुपये का उतारा जब तक नहीं होगा तब तक आपके प्रेत आदि कटने स्टार्ट नहीं होंगे और आपकी कुपित वायु नहीं जाएगी। जय शनिदेव सबको।
जय शनिदेव।